सो हेलो हाय गाइस मेरा नाम है यश ऑन Film Window पे आ चुकी है तिखी पुरी जिसका काफ़ी ही कंट्रोवर्सी में नाम रह चुका है। Akanksha Puri से बात करते हैं। तो welcome to Film Window.
Thank you. पता नहीं यार, मैं कंट्रोवर्सी के पीछे जाती हूँ कि कंट्रोवर्सी मेरे पीछे आ जाती है, पीछा ही नहीं छूटता, हमेशा कहीं ना कहीं कंट्रोवर्सीज आ ही जाती हैं। जबकि इतनी मैं एकदम सिंपल गेम खेलना चाह रही थी, अगर मुझे मौका देते गेम खेलने का। फाइनली तो एक टास्क मिला जिसमें मुझे लगा कि चलो कहीं अपने आप को प्रूव करने का मौका मिला है, अपनी टीम के लिए खेलने का मौका मिला है, अपना हंड्रेड परसेंट दिया और कंट्रोवर्सी बन गई।
So, journey की बात करें काफ़ी छोटी जर्नी थी स्वीट एंड सिंपल थी तो क्या कुछ कहना चाहोगे जर्नी
यार जर्नी एक बात मुझे अच्छी भी लगी, जब मैं बाहर आई तो लोगों ने वही मेरी डिग्निटी और ग्रेस को बहुत अप्रिशिएट किया। जो लोग मुझे जानते हैं उन्होंने कहा मैं एग्जैक्टली वैसी थी जैसी मैं बाहर हूँ, जैसे वो मुझे सालों से, जैसे आप लोग मुझे सालों से जानते हैं। बट उन्हीं चीज़ों के लिए घर में मुझे फेक बोला गया, घर में कुछ और बोला गया, उनको मेरी स्वीटनेस डाइजेस्ट नहीं होती थी। अगर मैं सबसे पूछती थी खाना ये, वो कहते ये नौटंकी है, ये तो ये है, जबकि मैं ऐसी ही हूँ। तो ये बातें लोगों को पसंद नहीं आती थी। मैं चिल्ला के, कोई मुझसे बदतमीज़ी, जैसे अविनाश ने बहुत बार मुझसे बदतमीज़ी में बात की तो लोगों ने बोला यार तुमने रिप्लाई करके कोई बदतमीज़ी की नहीं उसके साथ, क्योंकि मैं बदतमीज़ी को रिप्लाई बदतमीज़ी से नहीं करती, वो नहीं हूँ मैं। बट I think वही सब चीज़ें मुझे थोड़ी भारी पड़ गई और एक रियलिटी शो को कुछ ज़्यादा ही रियल खेल दिया मैंने और शायद इसीलिए आज बाहर हूँ।
सो, शो की बात करें तो बेबिका का गेम कैसा लग रहा है? वो काफ़ी चेहरे पड़ रही थी गेम में और उसके ऊपर काफ़ी ट्रोल भी हुई।
यार ये कौन सा चेहरा, पहले तो मैं जानना चाहती हूँ, मैं खुद एक एस्ट्रोलॉजर की बेटी हूँ, मेरी मॉम एस्ट्रोलॉजर है। ये कौन सा चेहरा होता है कि चेहरा तो बदल नहीं गया, किसी ने प्लास्टिक सर्जरी तो अंदर करा नहीं ली, कि वही चेहरा उन्होंने डे वन पे पड़ा था, अभिषेक का भी कुछ और। जब उनका आर्ग्यूमेंट हुआ, हैसियत वैसियत क्या क्या उन्होंने वर्ड यूज़ कर लिए, फेस रीडिंग चेंज। मनीषा के लिए एक फेस रीडिंग थी उनकी, तुम तो शो मैं तो पहले ही देख के आई थी कि ये बंदी मुझे इससे दोस्ती करनी है, क्या क्या मैं तुम्हारी फेस रीडिंग, जैसे ही लड़ाई हुई फेस रीडिंग चेंज। तो ये इनका जो फेस फेस तो हम वही लेके बैठे हैं यार पूरे शो में, बट इनकी फेस रीडिंग चेंज हो जाती है। तो मुझे नहीं पता इनकी दुकान बाहर फेस रीडिंग की कितनी चलने वाली है इसके बाद, क्योंकि क्लाइंट अगले हफ्ते आएगा तो अगले, फिर फेस रीडिंग चेंज हो जाएगी, फिर क्लाइंट दस दिन बाद आएगा तो फिर फेस रीडिंग चेंज। तो क्या है <laughs> वो, मैं तो हाथ जोड़े उनके फेस रीडिंग से। बट डेफिनेटली गेम को लेके मुझे लगता है उन्होंने कैरेक्टर पकड़ा हुआ है। डिसाइड घर से ही करके आई थी कि मुझे इस शो का वैम्प एक नेगेटिव बनना है और वही वो फॉलो कर रही हैं। जब वो मुझ स्वीटली, मैंने उन्हें देखा घर में काफ़ी खाना बनाती हैं, बहुत अच्छा बनाती हैं, जब वो वो सब कर रही होती हैं तो वो बहुत स्वीट लगती हैं मुझे, शिद्दत से अपना खाना बनाती हैं, कभी मना नहीं करती हैं। जब मेकअप वेकअप कर रहे होते हैं, हमने बहुत बार साथ में तैयार हुए, तब भी मुझे वो नॉर्मल लगती हैं, बिल्कुल आप आप करके अच्छे से मुझसे बात करती हैं। फिर जैसे ही कुछ अपॉर्चुनिटी दिखती है एकदम ज़ोर से आवाज़ आना चालू हो जाती है, चिल्लाना, किसी बात कोई बात ही नहीं होती है। तो मुझे लगता है बहुत क्लियर है कि मुझे गेम में खेलना है और कैसे, और मैंने बाहर आके एक्चुअली देखा एपिसोड्स में बहुत ज़्यादा दिख रही हैं, तो शायद वो सही चल रही हैं। फिर उन्होंने कैरेक्टर पकड़ा है कि वैम्प पकड़ूंगी तो ज़्यादा फुटेज मिलेगा, ज़्यादा दिखूंगी, ज़्यादा मेरी बात होगी, मुझे दिखना है।
क्लियर, उनको कोई लेना देना नहीं कि वो कैसी दिख रही हैं या उसके बाद उनका ये जो प्रोफेशन है एस्ट्रोलॉजी का या फेस रीडिंग का, उस पर क्या इफेक्ट होगा, उनको कोई लेना देना नहीं। वैम्प का कैरेक्टर शिद्दत से निभा रही हैं और निभाएंगे एंड तक।
सो, बात की जाए गेम की, आपकी, अ, किसका किस्सा काफ़ी ही फैला है और काफ़ी लाइक
<laughs> यार इतनी तो किस भी नहीं थी, तीस सेकंड की किस थी, उतना बड़ा तो मुद्दा हो गया है, तो <laughs> काफ़ी बड़ा मुद्दा हो गया।
बाहर आने के बाद भी लोग आपसे यही पूछे जा रहे हैं।
मैंने जेन्युइनली नहीं सोचा था, मुझे लगा था एक टास्क दिया है फाइनली, और मैं नॉमिनेटेड थी और बिग बॉस ने अनाउंस किया था कि ये इस हफ्ते का आखिरी टास्क है और सबसे बड़ा टास्क है क्योंकि आपको दो पॉइंट मिलेंगे तो जो भी टीम जीतेगी। हम लोग ऑलरेडी एक टीम टास्क जीत चुके थे फैक्ट्री, टॉय फैक्ट्री का, तो ये हमारा दूसरा टास्क था। हमने डिसाइड किया था कि आज तो हमें इस अपनी टीम को जिताना ही है, मैं वही डिसाइड करके गई थी। तो मुझे था कि जो भी टास्क मुझे बोलेंगे मुझे मना नहीं करना, और लकीली पहला ही मुझे मिला। मैं पहले ही श्योर थी कि ठीक है मुझे नहीं, और ये कोई मुझ-, मुझे इम्पॉसिबल नहीं लगा। ऐसा नहीं है कि मैंने अपने करियर में किसने की या किसी को स्टार को किसने की, और तीस सेकंड की बात थी और मुझे श्योर था कि अगर तो कुछ गलत होगा एक अनाउंसमेंट आएगा और ये चीज़ यहाँ रुक जाएगी। पर जो यूजुअली होता है, पहले भी मैंने कुछ सीजन्स देखा है जब कोई टास्क बहुत ज़्यादा हो रहा होता था या किसी के साथ अत्याचार हो रहा होता था या कुछ एक्सट्रीम लेवल पे, तो बिग बॉस का एक अनाउंसमेंट आ जाता था और वो टास्क वहाँ रुक जाता था। तो मुझे भी लगा ये ऐसा तो कोई चीज़ नहीं है जो नहीं हो सकती, नहीं तो अनाउंसमेंट आ जाएगा। अनाउंसमेंट नहीं आया, मैंने हाँ बोली, मेरे को ओके था, मेरे को बिल्कुल क्लियर था कि मैं ओके हूँ, मैं कर सकती हूँ, कोई बिग डील नहीं है इसमें। और जद के अलावा कोई और भी होता तो भी मैं करती, मुझे तो मेरे टास्क जीतने से मतलब था तीस सेकेंड का। और वही मैंने किया, मैंने अपना टास्क जीता और मैं सिर्फ टास्क को टास्क जैसे ले रही थी कि तीस सेकंड खत्म हो जाए, मैं लिप्स टू लिप्स टच भी करूंगी तो भी जीत जाऊंगी। मैं उतना उस किस में इन्वॉल्व भी नहीं होना चाहती थी क्योंकि मेरे लिए वो किस मैटर नहीं करता था, किसको कर रही हूँ वो भी मैटर नहीं करता था, तीस सेकंड मैटर करते थे जो मेरा टाइम लिमिट था। पर जब उस चीज़ में कुछ ज़्यादा ही इन्वॉल्व हो गए, वो जब किस कर भी रहे थे मुझे फील हो रहा था कि वो भूल चुके हैं कि ये एक टास्क है, वो कुछ ज़्यादा इमोशनली इन्वॉल्व हो गए, बहुत खुश थे, वो अपना हंड्रेड परसेंट एक प्रॉपर किस में दे रहे थे, जैसे कि एक, एक बॉयफ्रेंड एक लवर या एक सीन में को स्टार देता है, पर मैं नहीं दे रही थी उतना। तो अगर उनकी साइड से हंड्रेड परसेंट आ रहा था, मेरी साइड से ट्वेंटी थर्टी फोर्टी इतना ही हो रहा था और उतने देर में थर्टी, अ, सेकेंड हो गए, टास्क खत्म हो गया। और उसी के बाद उन्होंने मुझे बोला कि आकांक्षा जरा बैठ के सर, और उन्होंने लोगों को भी बोला, उन्होंने मेरे मुंह पे भी बोला, तो मैंने उन्हें वही बोला कि, अ, Jad it was just a peck, अगर वो पैक भी होता हम ये टास्क जीत जाते, आप क्या इतना सीरियसली लिए? कहते नहीं मुझे तो तुम्हारे लिप्स पसंद है, मुझे तो पहले से ही तुम्हें किस करना था। वो बात अलग है, उन्होंने इसको टास्क में मिक्स कर दिया और अगली बार भी मौका मिलेगा मैं फिर भी करूँगा। और तो मुझे वो बात समझ नहीं आई, मुझे ज़रूरी नहीं लगा, और मैं अपनी किस उन पे क्यों वेस्ट करूँ, मैं अभी उनके लिए उस टाइम ऐसा कुछ फील नहीं करती थी और ना मुझे कोई लेना देना था उस बात से, मुझे सिर्फ टास्क जीतना था।
तो I don't know इस बात का इतना मुद्दा बनेगा, क्योंकि मुझे नहीं लगा था अगर मुद्दा होता तो टास्क रोक दिया जाता।
उनके टास्क में आप काफ़ी लाइक रॉ एग्स खाए थे।
यस yes, मैंने रॉ एग्स खाए, मैंने वो ज़मीन पे फर्श पे अपने आप को घिसा। तो आ, मैं क्लियर थी कि मुझे सारे, और मैंने पाँच सेकंड से भी कम में वो रॉ एग्स पी लिए एक सांस में, कोई मुद्दा नहीं बनाया उसके बाद कि ओ मुझे उल्टी आ रही है, जो लोगों को प्याज खा के आ रही थी, जो सैलेड में हम घर में रोज़ खाते हैं। तो <laughs> मुझे समझ नहीं आया कि ये सब जो मुद्दे बने, I was surprise. मैं तो सोच रही थी वीकेंड पे बोलेंगे कि आकांक्षा क्या टास्क खेला, या तो उल्टा ही बाजी पलट गई, और मुझे इतना इतना सुनने को मिला और फिर मैं इविक्ट भी हो गई।
और जद का पैंट ड्रॉप वाला किस्सा भी।
ओ गॉड, सबसे ज़्यादा तो वही इरिटेटिंग था कि वो एक्शन किसी ने सपोर्ट नहीं किया और मैं सामने थी, मैंने अपनी आंखों से देखा था वो। बट मुझे सबसे शॉकिंग बात ये लगी कि उस चीज़ को कन्वीनियंटली ब्लर कर दिया गया, ऑडियंस को नहीं दिखाई गई, कहीं वो इतनी प्रमोट नहीं हुई। बट अगर ये भी गलत था तो इस चीज़ को भी ब्लर कर देते, इस चीज़ को भी काट देते, आप इस चीज़ को भी नहीं, इसे तो आपने प्रमोट किया हर जगह, इसे तो हर जगह दिखाया गया। तो ये दो दो बातें मुझे समझ में नहीं आई। और जब आ, सर ने भी सॉरी बोला था तो उन्होंने दोनों चीज़ों के लिए बोला था, उसकी पैंट्स नीचे के लिए और किस के लिए, बट कन्वीनियंटली उस चीज़ को सिर्फ किस पे कहीं
कहीं ना कहीं बेस्ड वाला सिस्टम आपको लगा अनबेस्ड
बायस्ड। हाँ, मुझे कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा था कि आ, अगर गलत है तो आप कैसे दिखा रहे हैं, आप ब्लर क्यों नहीं कर दिया आपने?
इसको भी ब्लर कर सकते
इसको भी कर, बिल्कुल कर सकते थे, आप ना दिखाते, आप उसके प्रमोशन वीडियोस ना काटते, आप उसकी रील्स नहीं बनाते, पर सब कुछ हुआ। तो इसीलिए मुझे ये चीज़ें समझ नहीं आई। और मुझे ये भी नहीं समझ में आया, जब मैंने खाने के लिए एक इमोशन एक्सप्रेस किया था तो मुझे बोल दिया क्या था ये कितना गलत है, मुझे तीन दिन जेल में रखा गया था। तो जब इन्हों, इन्होंने जज ने पैंट नीचे की, क्या वो गलत नहीं था? आपने क्यों अनाउंसमेंट करके उन्हें रात भर जेल में नहीं बंद किया? कुछ भी नहीं किया, वो तो मज़े से आराम से सोए रात भर। वीकेंड पे उनकी, उनको सॉरी बोलना पड़ा, इतना सुना, बट तब तक उनको कोई सज़ा नहीं मिली बिग बॉस से। नहीं तो तब भी एक बिग बॉस का अनाउंसमेंट आ सकता था कि गलत है, आप जेल में जाइए आपको, क्योंकि मेरा भी तो अनाउंसमेंट बीच में आया था, वीकेंड के लिए थोड़ा मैंने वेट वेट किया था। तो यह बातें मुझे बहुत अजीब लगी कि जब मेरे साथ हो सकता है तो बाकियों के साथ क्यों नहीं हो रहा है।
तो सलमान खान का कहना लाइक उन्होंने नेशनल टीवी पे सॉरी भी फील किया था जो किस्सा हुआ था तो वो चीज़ पे क्या कहना है?
ये देखिए, सॉरी उनका टेक है, मैं इस पर कुछ नहीं कहना चाहती। और उन्होंने ये बोला कि उनकी मूवी में नहीं होता है, तो ये भी उनकी इंडिविजुअल चॉइस है एज एन आर्टिस्ट, क्योंकि आमिर खान सर की मूवी में भी होता है, शाहरुख खान सर की मूवी में भी होता है, बहुत से एक्टर्स की मूवी में होता है, उनकी मूवी में नहीं होता है। इस शो के होस्ट वो हैं, इसीलिए वो अपनी बात कर रहे हैं, तो मैं उस बात को रिस्पेक्ट करती हूँ, ये उनकी चॉइस है। एंड बट यहाँ बात उसकी थी ही नहीं, ये टास्क था। प्लस ये Bigg Boss O T T Jio cinema पे है, तो uh,
ओटीटी है तो लाइक सब कुछ।
और अगर मुझे लगता है ठीक है चलो हमने अगर कोई गलती कर भी दी थी, एक गलत टास्क कर भी दिया था, तो फिर ये दिखाया ही क्यों गया?
इसे भी क्यों ब्लर नहीं कर दिया गया? तो फिर ये बात मुझे बिल्कुल समझ में नहीं आई, क्योंकि आप दिखा भी रहे हैं, आप प्रमोट भी कर रहे हैं और आप फिर मुझे ब्लेम भी कर रहे हैं, आपके होस्ट को भी सॉरी बोलना पड़ रहा है उस चीज़ की वजह से। तो इतनी सारी बातें, ये बहुत ही कंफ्यूजिंग थी मेरे लिए।
सो बिग बॉस के बिग बॉस ख़त्म होने के बाद जद के साथ टच में रहना चाहोगे या नहीं?
यार पता नहीं, अगर वो जद वैसे ही है जैसे वो तीन चार दिन शुरुआत में मुझे मिले थे।
बट वो काफ़ी चेंज हो गए थे वीकेंड।
बिल्कुल बिल्कुल एकदम फ्लिप मार दिया था उन्होंने। जैसे उनको बोला गया था कि एंगल तो अच्छा लग नहीं रहा, मनीषा वाला एंगल अच्छा लग रहा है आपका, तो उन उसके बाद तो उन्होंने मुझसे बिल्कुल भी वैसी कोई बात नहीं की, मेरे आसपास भी नहीं दिखे। तो फिर इनफैक्ट उनका बिहेवियर बहुत ही अजीब था मेरे तरफ, वो मुझे नहीं अच्छा लगा। तो अगर वैसे जद हैं तो मैं बिल्कुल मिलना नहीं चाहूँगी। और बाहर आके भी मैंने देखा कुछ कुछ बोला उन्होंने मेरे लिए, इतनी बैक बिचिंग करी, तो अ, ऐसे लोग तो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं। बट अगर सच में वो वैसे जद हैं जो पहले तीन चार दिन मेरे साथ थे तो मैं ज़रूर मिलना चाहूँगी और मैं एक्चुअली मिल के देखना चाहूँगी कि वो है कैसे, क्योंकि अभी आप मुझे पूछे तो मैं सच में कंफ्यूज हूँ कि जद कैसे हैं, क्योंकि मुझे खुद नहीं पता वो कैसे हैं, उन्हें भी पता है कि नहीं मुझे नहीं पता, बट डेफिनेटली मुझे लग रहा है वो गेम खेल रहे हैं। तभी जब उन्हें कोई हिंट्स मिली वीकेंड पे तो उन्होंने इमीडिएटली वो हिंट ले ली और अपने गेम में यूज़ करी, तो डेफिनेटली वो गेम अच्छा खेल रहे हैं और वो बहुत क्लियर है कि मेरी एक कैसनोवा इमेज बाहर बिक रही है, लड़कियों के बीच में मेरी फ़ैन फॉलोइंग बढ़ रही है, तो उसी को बेच रहे हैं और अच्छा कर रहे हैं। फिर इस हिसाब से तो गेम अच्छा खेल रहे हैं, बट वो इंसान कैसे हैं ये बताने के लिए तो मुझे उन्हें बाहर मिलना पड़ेगा।
कहा जा रहा है, माना जा रहा है लोगों का कि बिग बॉस के घर में एक और बिग बॉस है जो कि पूजा भट्ट है, जिसके अकॉर्डिंगली सब चल रहा है, उस बारे में क्या?
सी बिग बॉस तो नहीं, बट डेफिनेटली प्रिंसिपल वाइब मुझे आती है उनसे। मैंने बहुत बार भी बोला था, मुझे लगता है मैं एक स्कूल में स्टूडेंट हूँ और वो प्रिंसिपल हेडमास्टर हैं, आती हैं, कोई बात बोलती है सब स्टूडेंट डर जाते हैं, अरे मैम आ गई, मैम आ गई, ना <laughs> तो, तो उनको वो वाला वाइब तो डेफिनेटली आता है उनका। और सब लोग झूठ बोलेंगे और बोलेंगे उनसे कोई डरता नहीं, क्योंकि उनकी पर्सनैलिटी में ही वो एक रॉब है, एक उनका ओहदा है इतने साल से जो हम लोग देख रहे हैं। तो जब वो बोलती हैं सब सुनते हैं, ये उनकी क्वालिटी को वो बखूबी यूज़ कर रही हैं गेम में, सबको अपनी बात में कन्विंस कर लेती हैं, जिसको जो सुनाना है सुना देती हैं और और उनसे बात भी कर लेते हैं लोग वापस से, कोई उनसे नाराज़ भी नहीं होता, कोई उनसे कटता भी नहीं है।
लोग उनसे बात
तो बहुत ही अच्छा इस क्वालिटी को अपने एडवांटेज में वो यूज़ कर रही हैं, इसलिए मैं उन्हें बहुत ही क्लेवर प्लेयर बोलूँगी। इस गेम में मुझे वो सबसे आगे जाती दिखती हैं अभिषेक के बाद। तो मुझे लगता है मेरे टॉप टू डेफिनेटली अभिषेक और पूजा मैम मुझे दिखते हैं, क्योंकि वो गेम बहुत अच्छा खेल रही हैं।
अभिषेक के गेम के बारे में बात किया जाए तो किस तरीके का गेम आपके साथ लगा? उसके बाद आपकी थोड़ी नज़दीकी बनी थी, फिर थोड़ा
फिर वापस वीकेंड पे उसे भी बोल दिया गया था कि आप रॉन्ग कंपनी में हैं, आकांक्षा और पलक से दूर रहिए। तो पलक तो एलिमिनेट हो गई थी, बची थी मैं, तो फिर वो मुझसे भी उन्होंने डिस्टेंस बना लिया था। तो आ, मुझे पर वो बहुत पसंद है। मैं कोच मैं चाहूँगी कि बाहर आके मुझसे टच में रहें, फैमिली वाइब आती है उनके साथ मुझे। तो आ, मुझे वो बहुत, उनका समझ बहुत ज़्यादा है, वो बहुत सोच समझ के, बट अपनी स्टाइल में, उनकी जो स्टाइल है वो सब पसंद करते हैं, बाहर फैंस भी बहुत पसंद करते हैं। बहुत मास्टरमाइंड है, दिमाग है उनके पास इस गेम को खेलने का, और वो बहुत अच्छे से उस चीज़ को यूज़ कर रहे हैं, बहुत इंटेलिजेंट है। तो he is a smart player and the way he is playing, I am sure is gonna win.
तो चलो अब हो गई बिग बॉस की बात। अभी आपके कुछ नए प्रोजेक्ट भी आ रहे हैं, जैसे कि आप रिसेंटली आपका गाना आने वाला है, तो गाने के बारे में क्या कुछ कहना चाहोगे?
जी जी जी।
बारिश का मौसम है,
बारिश का मौसम है, मैंने एक बीटीएस रिलीज़ किया था और एक पिक्चर रिलीज़ किया था, एक लुक, तो लोगों को बहुत पसंद आया। और साड़ी है, गीली गीले गीले हीरो हीरोइन है, बारिश में भीग रहे हैं, तो रोमांस और हॉटनेस तो बनती है। और आग लगाएंगे हम लोग बारिश में, मैं और शरद मल्होत्रा मिलके, पायल देव और उदित नारायण की आवाज़ है। तो नाइन्टी का एक फ्लेवर्स नाइन्टी का लेकर आएंगे हम लोग इस गाने के साथ। बहुत रोमांटिक सॉन्ग है, तो I am really looking forward for this.
Upcoming project की बात करें तो ऑडियंस आपको अब कहाँ कुछ देख पाएगी?
बाकी मेरी सारी सीरीज़ की भी शूट हो चुकी है और एक और मेरी अमेजॉन हॉटस्टार की भी रिलीज़ है, और सबसे पहले जियो वाली एक रिलीज़ होगी जो फिर से जियो पे आऊँगी मैं, और उसमें भी मैं और शरद साथ में हैं, करणवीर वोरा भी हैं, तो हम लोग दिखेंगे वापस से आपको जियो पे बहुत ही इंटरेस्टिंग सीरीज़ के साथ।
फिर से जियो पे।
और फिर ये दो गाने मेरे, एक और पवन सिंह का सॉन्ग भी रिलीज़ हो रहा है भोजपुरी सुपरस्टार के साथ, तो वो सॉन्ग को लेके भी मैं एक्साइटेड हूँ और बहुत ही क्यूट सॉन्ग है वो भी, एक रीमेक है एक सुपर हिट सॉन्ग का। तो ये सब मेरे अपकमिंग है एंड आई होप लोग मुझे उसमें भी प्यार करें।
सो, जाते आते अपने फैंस और ऑडियंस से क्या मैसेज देना चाहोगे?
बस थैंक यू कि एटलीस्ट आपने मुझे समझा बाहर और सपोर्ट किया, और I am sure आप लोग बहुत डिसअपॉइंट हुए, तो सो सॉरी इतनी जल्दी आने के लिए, बट अभी यहाँ लाइफ एंड नहीं होती, बहुत कुछ आ रहा है मेरा, उसमें मुझे सपोर्ट कीजिए and I love you all.
अच्छा, जाते आते अगर वाइल्ड कार्ड में आपको एंट्री मिले तो?
आई थिंक ये शो बहुत छोटा है, छः हफ्तों का शो है, आ, तो ऑलरेडी तीन हफ्ते ख़त्म हो गए, दो तीन, तो मुझे लगता है इस शो में तो वैसे ही मुझे स्कोप नहीं लगता वाइल्ड कार्ड का, पर आगे जाके कोई रियलिटी शो या बिग बॉस में मौका मिले तो मैं ज़रूर जाऊँ, मैं ज़रूर जाऊंगी।
खतरों के खिलाड़ी, लॉकअप।
लेट्स सी कि अब क्या होता है, बट हाँ थोड़ा सा डेफिनेटली अभी थोड़ी डर डर गई हूँ, अभी दूसरे काम पे थोड़ा फोकस कर लूँ, फिर देखिए लाइफ लंबी है, क्या मौका मिलता है आगे।
Thank you talking with Film Window Akanksha.
Thank you so much, thank you ji.
Channel ID.
Hi, it's me Akanksha Puri and you're watching me on Filmy Window. Film, okay, sorry. <laughs> Hi, it's me Akanksha Puri and you're watching me on Film Window.